गुरुदेव, इस समाज का निर्माण कैसे होगा? हम कैसे लोगों को जागरूक करें? हम क्या फिर से हमें ध्यान की प्रक्रिया की ओर आगे बढ़ना होगा?
ध्यान की प्रक्रिया की ओर तो बढ़ना ही होगा। इसके साथ साथ ये भी जरूरी है कि हम पूरे देश में, दुनिया में समझ की क्रांति पैदा करें। सारे दुखों का कारण, सारी चिंता, भय, तनाव, अवसाद का कारण है फियर ऑफ इनसिक्योरिटी, असुरक्षा का भय। हम इस तरह की असुरक्षा या उस तरह की असुरक्षा के भय से भर जाते हैं और चिंता, तनाव और भय से ग्रसित हो जाते हैं। अब प्रश्न उठता है कि इससे कैसे हम मुक्त हों? इन सारे भयों से मुक्ति का एक ही रास्ता है कि हमारे भीतर इस सत्य की समझ पैदा हो जाए कि हम कितना भी कोशिश करें, जितने हमारे भीतर भय पैदा होते हैं उन सबसे निपटने के लिए हम बड़ी व्यापक सुरक्षा नहीं कर सकते। आर्थिक सुरक्षा, भौतिक सुरक्षा, अन्य तरह की मानसिक और भावनात्मक सुरक्षा जो हम पैदा नहीं कर सकते हैं, सिर्फ सोच सकते हैं। इसलिए जो गहन सत्य है कि असुरक्षा के सत्य को स्वीकार कर लेना। जब हम असुरक्षित हैं और किसी भी समय कुछ भी हो सकता है, इसके लिए स्वीकार भाव पैदा कर लेते हैं तो चिंता और तनाव की हवा निकल जाती है। एक बहुत महत्वाकांक्षी चित्रकार एक दिन मेरे से मिला। उसकी पीड़ा थी कि वो निरंतर भयभीत रहा करता था। उसको इस बात का भय था कि कहीं उसका एक्सीडेंट ना हो जाए और एक्सीडेंट में उसका अंग भंग हो सकता है, कहीं लंगड़ा ना हो जाए। उसको ये भय था कि कहीं वो एक्सीडेंट में मर ना जाए और लंगड़ा हो जाने का भय, मर जाने का भय, ये उसको सताए रहता था हमेशा। और सारे लोग उसको समझाते थे, घर वाले समझाते थे, परिवार वाले समझाते थे, डॉक्टर समझाते थे, जहाँ जहाँ जाता था इलाज के लिए सब समझाते थे कि ऐसा हो ही नहीं सकता है, तुम क्यों गलत सोच रहे हो, गलत कल्पना कर रहे हो। उसको मैंने बताया और वो एक्सेप्ट नहीं करता, कहता कि कैसे एक्सीडेंट तो हो ही सकता है और मैं लंगड़ा भी हो सकता हूँ, मैं मर भी सकता हूँ, तो ये लोग गलत समझा रहे हैं हमें। और गुरुदेव बताइए, मैं मुझे नींद नहीं आती है, मैं ऐसे ही तबाह हो गया हूँ। और उसको भयंकर डिप्रेशन हो गया था इस बात से। मैंने उसको समझाया कि तू बहुत ही समझदारी की बात कर रहा है और मैं तेरे से कहना चाहता हूँ कि इन एनी सिचुएशन ये चीज़ें किसी के साथ भी हो सकती हैं।
और तुम्हारे साथ भी हो सकती है। लेकिन इस सत्य को मान लो कि ये हो सकती हैं। मृत्यु ही एक चीज़ है जो निश्चित, एक ना एक दिन होनी, और सब चीज़ें तो अनिश्चित हो सकती हैं, लेकिन मृत्यु निश्चित है।
मृत्यु निश्चित।
तो इसको स्वीकार कर लो कि किसी दिन हो सकती है। ये संघर्ष ही ना करो कि ये सत्य हो सकता है कि नहीं हो सकता है, इसको स्वीकार कर लो कि ये किसी न किसी दिन हो सकता है। और जब तुम स्वीकार कर लो इसको, तब मुझे बताओ कि अब तुम्हें क्या तकलीफ है। उन्होंने कहा गुरुदेव मैंने स्वीकार कर लिया, आपकी बात सही है, बिल्कुल सही है, लेकिन मैं अच्छे अच्छे चित्र बनाना चाहता हूँ, चित्रकार हूँ, मैं अगर ये घटनाएं हो जाएंगी तो मैं चित्र कैसे बना पाऊंगा। मैंने कहा लेकिन अभी तो तू बना सकता है, अभी ये घटनाएं नहीं हुई है, अभी तो मजे से चित्र बना जितना बनाना चाहता है।
बिल्कुल।
और बात उसकी समझ में आ गई। और जो उसको लाख समझाया जाता रहा कि ऐसा तेरे साथ नहीं हो सकता है, केवल ये समझाने से कि ऐसा कभी भी हो सकता है, इस बात को स्वीकार कर लो, उसकी समस्या समाप्त हो गई।
जी। हो सकता है। जी। बिल्कुल, एक्सेप्ट कर लिया।
एक्सेप्टेंस। तो जीवन के सत्य को स्वीकार कर लेना है, इस स्वीकार के भाव से दुख की हवा निकल जाती है। अंत में मैं इस समस्या के समाधान के लिए तीन महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक खोजों की चर्चा करना चाहता हूं।
जी बिल्कुल।
जब आपको चिंता, भय, तनाव पकड़ता है तो आप में तीन महत्वपूर्ण परिवर्तन होते हैं।
जी।
सबसे पहली बात, आपकी फिजियोलॉजी चेंज हो जाती है, आपकी शारीरिक अवस्था बदल जाती है, आपकी श्वास तीव्र गति से चलने लगती है और ऐसे में आपका शरीर सिकुड़ जाता है, आपके कंधे सिकुड़ जाते हैं। जो फिजियोलॉजिकल चेंज हुआ आप शरीर में, उस फिजियोलॉजी को आप बदल करके तुरंत चिंता और भय से मुक्त हो सकते हैं, तनाव से मुक्त हो सकते हैं। अब आपकी श्वास की गति तेज हो गई है और आपका शरीर सिकुड़ रहा है। ऐसे में आप तुरंत go for a quick run, quick exercise, और किसी भी प्रकार का व्यायाम कर ले या 15-20 मिनट दौड़ ले, आपकी फिजियोलॉजी नॉर्मल हो जाएगी।
जी।
और फिर आप लंबी और गहरी सांस लें। 15-20 मिनट का व्यायाम करने के बाद थोड़ी देर लंबी और गहरी श्वास लें, तो जो उथली श्वास चलने लगी थी आपकी, तेज गति से श्वास चलने लगी थी, उथली श्वास चलने लगी थी, वो श्वास लंबी और गहरी हो जाएगी और आपकी फिजियोलॉजी पूरी चेंज हो जाएगी। आप चिंता और तनाव से मुक्त हो जाएंगे। ये मेडिकल साइंस और मनोवैज्ञानिक परीक्षणों के आधार पर यह सत्य सिद्ध हो चुका है। दूसरा जो परिवर्तन होता है, आप जब चिंता भय तनाव से भरते हैं तो आपकी भाषा, आप जो शब्द यूज करते हैं वो बड़े कमज़ोर शब्द प्रयोग करने लगते हैं, डर, चिंता, तनाव से भरे हुए शब्द प्रयोग करने लगते हैं, हताश दिखने लगते हैं।
हताश दिखने लगते हैं। जी।
तो ऐसे में चेंज your words, Start using power words. शक्तिशाली शब्दों और फ्रेजेस का प्रयोग करें, जैसे मैं कुछ नहीं कर सकता, लगता है मैं ऐसे ही रह जाऊंगा। Instead of saying I will lose, start saying I will win. Instead of saying I can't do, start saying I can do. So these things will start making immediately big impact on you. और तीसरा महत्वपूर्ण परिवर्तन होता है, आपका फोकस उन चीज़ों पर केंद्रित हो जाता है जो चिंता, तनाव, भय का कारण है। आपका फोकस ऐसी अवस्था में उस पर चला जाता है जो आप चाहते हैं ना हो। Your focus goes on what you do not want to happen. Now you have to change your focus on what you want to happen. अब जो आप चाहते हैं कि हो जाए, आप जैसा चाहते हैं कि ऐसा हो, उस पर अपना फोकस ले जाएं और उसको साकार होता हुआ अनुभव करें पाँच मिनट तक। Close your eyes and for five minutes change your focus from what you fear to what you want to happen. Once you focus on what you want to happen, start visualizing the same for five minutes. पाँच मिनट तक जो आप चाहते हैं कि हो, उसको साकार होता हुआ अनुभव करें। आपका फोकस बदलेगा, आपकी शारीरिक स्थिति, आपकी मानसिक स्थिति, आपकी भावनात्मक स्थिति बदलेगी और चिंता, तनाव, भय से आप मुक्त होते चले जाएंगे। Enough for today. Thank you.
आज के लिए हमारी इस विशेष प्रस्तुति में बस इतना ही। लेकर नया विषय एक बार फिर युवाओं की समस्याओं पर चर्चा हम होंगे उपस्थित। अभी के लिए दीजिए अनुमति, आप सबसे आज्ञा लूं, अनुमति लूं, उससे पहले गुरुदेव का बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रही हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।